एक समय की बात है, एक छोटे से गाव के पास एक जादूई गुफा थी। गाव वाले कहते थे कि उस गुफा में एक सुन्दर परी रहती है। वह परी हर रात चांद की रोशनी में अपने पंख फैलाती थी और आसपास की प्रकृती को जादूई बना देती थी। एक दिन, एक ननहा बच्चा, रामू, अपनी जिग्यासा के चलते गुफा के पास गया। उसने वहाँ एक चमकती रोशनी देखी और धीरे धीरे अंदर गया। गुफा के भीतर, उसने परी को देखा। परी ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम यहां क्यों आए हो, रामूू रामू ने कहा, मैं आपको देखने आया हूँ, आप बहुत खूब सूरत हैं। परी ने हसते हुए कहा, अगर तुम अच्छे काम करोगे, तो मैं तुम्हें एक विशेश शक्ती दूँगी। रामू ने फैसला किया कि वह अपने गाउं के लोगों की मदद करेगा। उसने पेड़ पौदों की देखभाल की, बूरों की सेवा की और हमेशा अच्छे काम किये। परी ने उसकी अच्छाई को देखकर उसे जादूई शक्ती दी, जिससे वह दूसरों की मदद कर सके। अब रामू गाउं का हीरो बन देया और वह हमेशा अपनी जादूई गुफा और परी को याद करता रहा।